How to do the reading. पहली बात तो कोई भी चीज़ रीड करने से पहले आपको उसके बारे में इनफ सोचना होता है। रीड करने आप आ गए यानी कि आप आंसर्स लेने आ गए, लेकिन सही सवाल तो सोचो अपने दिमाग में। जैसे मान लेते हैं आप एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ रहे हो, तो फिर जैसे चैप्टर आपने देखा एटॉमिक स्ट्रक्चर, उसके अंदर क्या क्या है, तो फिर आप सोचो अच्छा मैं क्या जानता हूँ ऑलरेडी एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में, क्या मेरे को नया सीखने को मिल रहा है यहाँ पे एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में, एक एटम क्या होता है, है ना, ये आपके सवाल होने चाहिए। और फिर आप मे बी थोड़ी सी गूगलिंग कर रहे हो, मे बी आप आ, देख रहे हो वीडियोस एटम के बारे में कि स्ट्रक्चर ऑफ एटम ट्रूली होता क्या है, और आप इंटरनेट पर बहुत सारी वीडियो देख रहे हो जो कि आपको एटम को एक्सप्लेन कर रही है। फिर आपके मन में आया कि इलेक्ट्रॉन्स कैसे मूव करते हैं एटम के अराउंड, ये कैसे होता है, फिर आपने उसकी वीडियो देखी, है ना। तो आप क्या कर रहे हो, इनिशियली कुछ इंट्रोडक्टरी वीडियो देख रहे हो, विजुलाइजेशंस देख रहे हो, ताकि जिस चीज़ के बारे में आप पढ़ रहे हो उसके बारे में आपको आइडिया लगे, जिससे आपके दिमाग में सही थॉट्स आएंगी, ताकि जब रीडिंग आप करो तो वो आपके उन थॉट्स का, क्यूरियस थॉट्स का आंसर हो, ठीक है। जब हमारे क्वेश्चंस ऑलरेडी राइज कर चुके होते हैं अपने दिमाग में, तो फिर जब हम उनके आंसर्स देखते हैं तो हमें ज़्यादा याद रहते हैं। अगर हम सिंपली रीड करने लग जाते हैं आंसर्स तो हमें आंसर याद ही नहीं रहते। मान लेते हैं आपको मैं कोई आंसर बताता रहा हूँ, लेकिन आपके क्वेश्चन क्या था वो आपको पता ही नहीं था, तो फिर कैसे काम चलेगा। तो इसलिए थिंकिंग ज़रूरी होती है। Number two, seeing things in action. Experimental चीज़ें होती हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के अंदर, उनको एक्शन में देखना बहुत ज़रूरी है, एक्सपेरिमेंट्स देखना बहुत ज़रूरी है। आप ऑप्टिक्स पढ़ रहे हो, आपने रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, टीआईआर, इन सब के अगर विजुअलाइजेशन के वीडियोज़ नहीं देखे, लाइट क्या होती है, वेव के फॉर्म में कैसे होती है, पार्टिकल के फॉर्म में कैसे होती है लाइट, अगर उसके आपने विजुलाइजेशंस नहीं देखे हैं, बहुत सारे सिमुलेशंस नहीं देखे, एक्सपेरिमेंट्स नहीं देखे, तो फिर आप कैसे खुद विजुलाइज करने वाले हो। जब लाइट के बारे में क्वेश्चंस आएंगे तो आप कैसे कह सकते हो कि आपके कॉन्सेप्ट अच्छे हैं लेकिन आपने एक्सपेरिमेंट होते हुए नहीं देखा कभी, ठीक है। पहले ये पॉसिबल नहीं था, लेकिन अभी इंटरनेट की मदद से पॉसिबल है कि आप एक्सपेरिमेंट्स देख सकते हो। बहुत सारी वेबसाइट्स हैं और यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोज़ हैं जो कि आपको एक्सप्लेन कर सकती हैं उन एक्सपेरिमेंट्स को। फिर आपको रीडिंग कॉन्सेप्ट वाइज करनी होगी, चैप्टर वाइज नहीं। ऐसा नहीं कि पूरा चैप्टर आप रीड करोगे फिर आप प्रैक्टिस करोगे, नहीं, आप कॉन्सेप्ट रीड करोगे फिर आप प्रैक्टिस करोगे। तो आपको कॉन्सेप्ट वाइज रीड करना होता है और और कॉन्सेप्ट वाइज आपको उठाने हैं jee advanced का सिलेबस, jee main से आप कॉन्सेप्ट उठाओ कि ये कॉन्सेप्ट मेरे को पढ़ना है और उसी उसी की रीडिंग करो। कवर टू कवर बुक को नहीं पढ़ने की ज़रूरत है आपको, ठीक है। फिर आपको एक अंडरस्टैंडिंग का फ्रेमवर्क मैंने बताया था चैप्टर मास्टरी के अंदर, उस फ्रेमवर्क को फॉलो करते हुए ही रीडिंग करनी है। फिर ये है कि आपको और पढ़ना है, ठीक है, जितना आप पढ़ते हो ना उससे ज़्यादा पढ़ना है आपको। टेन थर्टी मतलब टेन नहीं, टेन ट्वेंटी नहीं, आपको थर्टी फोर्टी पेजेस मिनिमम एक दिन में रीड करने हैं। उसी से आपकी नेसेसरी रीडिंग स्पीड बिल्ड होगी। इनिशियली आप स्लो करोगे लेकिन बाद में आप फास्ट करने लग जाओगे क्योंकि आप उससे यूज टू हो जाओगे। और यूज टू होना ज़रूरी है रीडिंग से, क्योंकि रीडिंग एग्जाम में काम आएगी।